जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अगस्त माह के तीसरे सप्ताह के सिंह राशि फल के बारे में। सिंह राशि के लोगों के लिए 15 अगस्त से 21 अगस्त तक का समय कैसा रहेगा, इन सात दिनों में ग्रह नक्षत्रों की स्थिति क्या होगी, कौन सा ग्रह राशि बदलेगा, क्या शुभ योग होंगे, क्या तिथि होगी और बाकी ग्रहों की स्थिति कैसी रहेगी। तो किन चीज़ों में आपको इस सात दिनों में लाभ मिलने वाला है और किन चीज़ों से सावधानी रखनी है, जानेंगे सब कुछ विस्तार से। बस आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा ही निवेदन है, चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहेंगी। तो सिंह राशि की बात कर रहे हैं 15 अगस्त से और 21 अगस्त तक की, और ये जो राशिफल है ये चंद्र राशि पर आधारित है, तो चंद्रमा की स्थिति बहुत मायने रखती है। अब चंद्रमा जो होंगे इस सप्ताह में वो तुला राशि से गोचर करते हुए मकर राशि तक जाएंगे, यानी आपके लिए तीसरे भाव से गोचर करते हुए तीसरे, चौथे, पांचवें और छठे भाव तक जाने वाले हैं और इसी के अनुसार आपकी जो दिनचर्या है उसमें परिवर्तन होंगे। इसके अलावा इस सप्ताह की शुरुआत में ही 16 अगस्त को ही आपकी राशि के स्वामी सूर्यदेव अपने घर वापसी कर रहे हैं, यानी कि एक वर्ष के पश्चात अपनी राशि सिंह राशि में प्रवेश करेंगे, आपके लगन में बैठेंगे जहां पहले से बुध बैठे हुए हैं, तो बुधा बुधादित्य योग बनाएंगे जो कि एक अच्छा राजयोग माना जाता है। ये एक बड़ा ही मजबूत राजयोग होगा। पर इनके साथ यहाँ मंगल बैठे होंगे, मंगल इस दिन अस्त हो जाएंगे, पर सूर्य, मंगल, बुध इन तीनों की युति होगी, तो यहाँ मंगल से थोड़ी सी सावधानी आपको रखनी होगी। साथ में इस सप्ताह की जो शुरुआत है उसमें सावन महीने का चौथा सोमवार होगा और अगले ही दिन मंगला गौरी व्रत भी होगा, जो कि आखिरी मंगला गौरी व्रत होगा, जिसकी वजह से भी ये जो समय है ये काफ़ी खास समय होने वाला है। तो चलिए विस्तार से जान लेते हैं कि किस तरह से आपकी जो दिनचर्या है उसमें परिवर्तन होने को देखने को मिलेंगे। अब सप्ताह की शुरुआत होती है आपके तीसरे भाव में चंद्रमा की स्थिति से। 15 अगस्त के दिन चंद्रमा की स्थिति आपके तीसरे भाव में होगी, ये छुट्टी का दिन होगा। आपको इस दिन कुछ छोटी मोटी स्वास्थ्य संबंधी परेशानी हो सकती है, तो इस दिन अपने स्वास्थ्य का आपको ध्यान रखना होगा। किसी भी तरह का कोई मानसिक तनाव होता है तो खुद को तनाव से दूर रखने की आप कोशिश करें, मेडिटेशन करें, योग कर सकते हैं जिससे आप खुद को स्वस्थ रख सकें। अगले ही दिन आपकी राशि के स्वामी सूर्यदेव राशि बदल लेंगे और आपके लगन में आ जाएंगे, जहां बुध बैठे हैं। बुध के साथ मिलकर बुधादित्य योग का निर्माण करेंगे। साथ में ये सावन के महीने का चौथा सोमवार भी होगा। भगवान शिव की कृपा प्राप्त करने का भी ये उत्तम दिन होगा। तो इस दिन भगवान शिव का जलाभिषेक करें, विधि विधान से पूजा पाठ करें, व्रत करें और भगवान शिव के पंचाक्षरी मंत्र का जप करें या फिर महामृत्युंजय मंत्र का जप आप कर सकते हैं।
चंद्रमा की स्थिति भी बदलेगी, चंद्रमा आपके चौथे भाव में आ जाएंगे वृश्चिक राशि के साथ, और वृश्चिक राशि में केतु के साथ युति करेंगे, केतु और चंद्र की युति हो जाएगी। तो ये ऐसी समय होगी जब आपकी आर्थिक स्थिति अच्छी गति पकड़ेगी। धन से जुड़ी हुई जो मुश्किलें हैं उनका निवारण आप कर पाएंगे। बहुत सी ऐसी चीज़ें होंगी जिनको आप सॉल्व करते हुए दिखाई देंगे और साथ में बचत करने की तरफ आप ज़्यादा समर्थ रहेंगे। बचत करने की तरफ आप ज़्यादा सोचेंगे किस तरह से आप बचत कर सकते हैं। लेकिन बीच-बीच में छोटी-मोटी परेशानियां भी हो सकती हैं जिनका सामना आपको करना पड़ेगा, क्योंकि मंगल भी वहाँ बैठे हुए हैं। तो मंगल की वजह से एक तो क्रोध में अधिकता रह सकती है, अपने क्रोध पर नियंत्रण करना है, अपने क्रोध को काबू में रखना है। ये जो समय होगा आपके परिवार या दोस्तों के साथ कहीं बाहर जाने के लिए बहुत अच्छा है, बहुत ही बेहतरीन है। बाहर घूमने से ना सिर्फ आप अच्छा फील करेंगे, आपका मन भी हल्का रहेगा, काफ़ी एनर्जेटिक रहेंगे, कुछ बदला बदला नज़र आएगा। इसलिए आपकी जो घूमने की प्लानिंग है उसको आप ज़रूर बरकरार रखें। आपके संबंध और अधिक बेहतर रहेंगे और ये सप्ताह का सबसे अच्छा समय भी आपके लिए हो सकता है। अब सूर्य, मंगल और बुध, ये तीनों मिलकर कुछ अच्छी चीज़ों के लिए तो बहुत अच्छे हैं। जैसे बुधादित्य योग हुआ तो ये आपके लिए व्यापार के लिए, आपके मान सम्मान के लिए, इन सभी चीज़ों के लिए अच्छा है। लेकिन साथ में मंगल बैठे हुए हैं तो आपको एक चीज़ ज़रूर ध्यान रखनी होगी अपने कार्यस्थल पर, चाहे आप बिजनेस करते हैं चाहे आप नौकरी करते हैं, अपने कार्यस्थल पर काम करते समय आपसे किसी भी तरह की भूल चूक ना हो, इस बात का ध्यान रखने। अगर कुछ ऐसी चीज़ हो जाती है, भूल चूक हो जाती है, तो उसे स्वीकार करना आपका बड़प्पन को दर्शाएगा। अगर कोई गलती हुई है तो उसको स्वीकार ज़रूर करें। इससे जो रिज़ल्ट है वो आपके पक्ष में आएंगे, स्थितियां आपके पक्ष में रहेंगी। तो उसे सुधारने के लिए विश्लेषण की भी आवश्यकता होगी और उसकी तरफ आपको अच्छा खासा ध्यान देना होगा। इस दौरान आपकी तार्किक तार्किक क्षमता भी बढ़ेगी और आपके पास पर्याप्त समय होगा अपने आप अपनी जो चीज़ें हैं उनको सही से निर्मित करने का। जहाँ तक प्रेम संबंध की बात है तो प्रेम संबंध ठीक ठाक रहेंगे, बहुत अच्छा नहीं कह सकते लेकिन ठीक ठाक रहने वाले हैं। और पारिवारिक जीवन अच्छा रहेगा, परिवार की स्थितियाँ बेहद अच्छी रहेंगी। परिवार में माता पिता के साथ आपकी अच्छी बॉन्डिंग होगी, उनका सहयोग भी आपको प्राप्त होगा। पिता के साथ आपका जो व्यवहार है वो काफ़ी अच्छा रहेगा, क्योंकि सूर्य अपने आपके लग्न में बैठे हुए हैं तो एक तो आपके व्यक्तित्व पर सबसे अधिक प्रभाव होगा इसका, जब भी लगन में कोई ग्रह होता है या लगन में कोई योग बनता है तो उसका सबसे अधिक प्रभाव आपकी पर्सनालिटी पर, आपके स्वभाव पर, आपकी दिनचर्या पर, इन सभी चीज़ों पर पड़ता है। तो ये सूर्य का प्रभाव होगा, आप में तेज देखने को मिलेगा, आपकी बातें बड़ी ही अच्छी होंगी, आपके विचार अच्छे होंगे, जो सामने वाले व्यक्ति को इम्प्रेस करने के लिए काफ़ी हैं। तो काफ़ी अच्छा समय है ये आपके लिए। और साथ में सोलह अगस्त का जो दिन है, इस दिन भगवान शिव की आराधना करें। मंगलवार का दिन मंगला गौरी व्रत किया जाता है, माँ पार्वती की पूजा अर्चना की जाती है और ये मंगला गौरी व्रत इस महीने का, सावन के महीने का आखिरी मंगला गौरी व्रत होगा। तो इस दिन माँ पार्वती के साथ उनके पूरे परिवार की पूजा आराधना करें। श्रृंगार की वस्तुएं माँ पार्वती को अर्पित करें और उसके बाद उनको किसी सुहागन महिला को आप दे दें। इससे क्या होगा, इस दिन का पूरा प्रभाव आपको देखने को मिलेगा। सप्ताह के अंत में चंद्रमा की स्थिति मकर राशि में होगी। मकर राशि में शनि बैठे हुए हैं, शनि के साथ चंद्र की युति होगी। तो ये आपके काम पर सबसे अधिक प्रभाव डालेगा। और साथ में जो विद्यार्थी किसी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी ये जो समय होगा ये कई तरह से अनुकूल होगा, क्योंकि छठा भाव है। छठा भाव रोग, ऋण, शत्रु और प्रतिभा प्रतियोगिता का भाव होता है। तो आप जो मेहनत कर रहे हैं उस पर आपको ज़्यादा ध्यान देने की आवश्यकता होगी। जो कि कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, आपको ज़्यादा फोकस रहना पड़ेगा पड़ेगा तभी जाकर आपको अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिल सकते हैं। तो सप्ताह के अंत में आपको ज़्यादा मेहनत करनी होगी, ज़्यादा ध्यान देना होगा, तभी अच्छे रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे। साथ में अगर आप वाहन चलाते हैं तो वाहन चलाते समय भी आपको सावधानी ज़रूर रखनी होगी, यातायात के सभी नियमों का पालन करना होगा। और आप एक उपाय ज़रूर कर सकते हैं, सूर्य के उपाय आप ज़रूर करें। सूर्य लगन में बैठे हैं तो आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करना आपके लिए बहुत ही उत्तम रिजल्ट दे सकता है। तो इस कार्य को आप ज़रूर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।